Hello friends, myself Vishesh Katiyar. तो हम लोग अपनी इस वीडियो में बात करेंगे फिजियोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में, ठीक है। तो इसमें हम लोगों ने टॉपिक लिए हैं डाइजेस्टिव सिस्टम, ठीक है। तो डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या-क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आइए देखते हैं। सबसे पहला है एंटेरिक नर्वस सिस्टम, यानी जो नर्व सप्लाई है जीआई ट्रैक्ट की, वो एंटेरिक नर्वस सिस्टम के द्वारा होती है। तो एंटेरिक नर्वस सिस्टम काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। फिर दूसरे नंबर पर है आपका सलाइवरी ग्लैंड्स। तो सलाइवरी ग्लैंड्स भी एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा पूछी जाती हैं, ठीक है। और फिर आता है फंक्शंस ऑफ सलाइवा। तो सलाइवा या सलाइवरी ग्लैंड्स के फंक्शंस भी पूछे जाते हैं दो नंबर या पाँच नंबर में, ठीक है। फिर आता है फंक्शंस ऑफ स्टोमक, स्टोमक के फंक्शंस, स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन के फंक्शंस। तो इनके फंक्शंस भी काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, और ख़ासकर स्टोमक और लार्ज इंटेस्टाइन के फंक्शन, ठीक है। और स्मॉल इंटेस्टाइन के फंक्शन में जो स्मॉल इंटेस्टाइन का जो जूस रहता है, यानी कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन के द्वारा जो रिलीज़ होने वाले एंजाइम्स वगैरह होते हैं, उनके बारे में पूछा जाता है। फिर आता है फंक्शंस ऑफ पैनक्रियाज भी इंपॉर्टेंट रहता है, और फंक्शंस ऑफ लिवर जो आपका है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है इन सब में, ठीक है। फंक्शंस ऑफ लिवर काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है पाँच नंबर में या फिर फिफ्टीन मार्क्स में किसी और क्वेश्चन के साथ मिलाकर इसको पूछा जाता है। वैसे मेनली फाइव मार्क्स में पूछा जाता है। फिर आता है आपका जॉन्डिस। तो जॉन्डिस जो है वो मोस्टली दो नंबर में पूछा जाता है, ये क्लिनिकल डिसऑर्डर दो नंबर में पूछा जाता है। फिर आपका आता है होमियोस्टेसिस। वैसे तो होमियोस्टेसिस में काफ़ी कुछ है, लेकिन उसकी डेफिनेशन जो है अक्सर पूछी जाती है। और स्प्लीन, स्प्लीन के फंक्शंस और उसकी जो फंक्शनल एनाटॉमी है, जो स्प्लीन के फंक्शंस हैं और वो आरबीसी को कैसे डिस्ट्रॉय करती है, ठीक है, तो वो पूरी प्रोसेस जो है पूछी जाती है। मेनली इसके फंक्शंस रहते हैं। फिर थर्ड टॉपिक है इसमें लिम्फ नोड्स। जो लिम्फ नोड्स हैं और लिम्फ की दो नंबर में फंक्शंस या उनकी डेफिनेशंस पूछी जाती हैं। फिर आता है आपका ब्लड, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ब्लड जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। तो इसमें सबसे पहला है फंक्शंस और कंपोजिशन। फंक्शन ऑफ ब्लड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और ब्लड का कंपोजिशन, ठीक है, वो भी इंपॉर्टेंट रहता है। फिर दूसरे नंबर पर एरिथ्रोपोइसिस, ये आपका फिफ्टीन मार्क्स में क्वेश्चन बनता है इस पर, ठीक है। रक्त निर्माण प्रक्रिया का वर्णन जो है वो पूछा जाता है। तो एरिथ्रोपोइसिस यानी फॉर्मेशन ऑफ आरबीसीज, ठीक है, तो एरिथ्रोपोइसिस काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फिर हीमोग्लोबिन, ये आपका फाइव मार्क्स या टू मार्क्स में पूछा जाता है। इसके फंक्शन, स्ट्रक्चर और टाइप जो है ज़्यादा पूछे जाते हैं। फिर ई एस आर भी पूछा जाता है, एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट, ये फाइव मार्क्स में पूछा जाता है। और पी सी वी, इसको भी टू मार्क्स या फाइव मार्क्स में पूछते हैं, ठीक है। फिर आपका आता है अनीमिया। अनीमिया जो है आपका क्लिनिकल डिसऑर्डर है, इसको भी टू मार्क्स या फाइव मार्क्स में पूछा जाता है।
फिर क्लासिफिकेशन ऑफ डब्ल्यूबीसी, यानी जो वाइट ब्लड कॉर्पोसेल्स हैं उनका क्लासिफिकेशन कैसे वो एक ग्रे एक ग्रेन्युलोसाइट्स और ग्रेन्युलोसाइट्स में डिवाइड होकर इस्नोफिल्स, बेसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, इन सब में और इनके फंक्शन, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो ये ब्लड के थे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। उसके बाद में आती है इम्यूनिटी। इम्यूनिटी अपने आप में ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको ओज से आयुर्वेद में जिसका कंपैरिजन किया गया है। तो और इसकी डेफिनेशन टाइप्स जो है अधिकतर टू मार्क्स में पूछी जाती है, या तो डेफिनेशन या फिर टाइप्स टू मार्क्स में, और जब इसका डिस्क्रिप्शन पूछा जाएगा तो वो आपसे फाइव मार्क्स के लगभग पूछा जाता है। उससे ज़्यादा क्वेश्चन जो है इम्यूनिटी पर नहीं आज तक पूछा गया है, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के इम्पोर्टेंट टॉपिक्स, ठीक है।